बलुचस्तान भना शीन का कब्रिस्तान राश्चपती शी जिन्पिंग को लग रहा था, चीन की फौजी ताकत को देख कर बलुचस्तानी खौफ में आ जाएंगे और बलुचस्तान में चीन पाकिस्तान की शेफ़र पूरी तरह से कब्जा कर लेका लेकिन जिन्पिंग की ये खौफनाक साज़ेश बलुचिस्तान में दबाह होनी शुरू हो चुकी है चीन को मार रही है मजीद ब्रिकर बलुच आर्मी और उनके लड़ाके पिछले कई सालों से पाकिस्तानी सेना और बलुचिस्तान में मौजूद चीन नागरिकों को चुन चुन कर मार रहे हैं अब तक बलूच आर्मी 23 से जाड़ा चीनी नागरिकों को जान से माग चुकी है और पाकिस्तानी सेना कुछ भी नहीं कर पाई है। कि शी जिन पिंग आपको इन हमलों से पाकिस्तान की फौज भी बचा नहीं पाएगी यह धमकी बलूच इस्तान लिब्रेशन आर्मी की मजीद ब्रिगेड ने दी है और उसने बाकाइदा कहा है कि उन्हें उसने अपने हमले के लिए एक नए स्पेशल दस्ते का गठन भी किय पाकिस्तान में रह रहे चीन के अधिकारियों को बलूच इस्तान लिब्रेशन आर्मी ने वीडियो जारी कर धमकी दिये धमकी में साफ कहा गया है कि पाकिस्तान और बलुचिस्तान में मौजूद चीन के अधिकारी और नाग्रिकों पर आत्मगाती हमले शुरू होने जा रहे हैं बलुचिस्तान लेबरेशन आर्वी के इस वीडियो में कमांडर अंग्रेजी भाषा में साफ तौर पर कह रहे हैं कि बलुचिस्तान में चीनी अधिकारी नाग्रे और उनके छेकानों पर हमले होंगे औरही में तौररा के बलुचिस्तान, है कि अधिक कर्मेरा इनके जेनरल अस्लम बलोच मिशन विल कंटिनूँए जेनरल अस्लम बलोच आर्मी के लड़ाके ने धमकी देते हुए कहा है। जेनरल अस्लम बलोच भी चीन के अधिकारी और नागरिकों को नहीं बचा पाएंगे। बलोचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने मजीद ब्रिगेट के तहट एक नए आत्मगाती दस्ते का गठन इसलिए किया है क्योंकि वो चाहता है कि आने वाले नए साल में चीन के अधिकारियों, उसके नागरिकों और उसके ठिकानों पर लगातार कई बड़े हमले किये जाएं। साथ ही उसका मकसद चीन का साथ दे रही पाकिस्तानी सेना को भी अपना निसाना बनाने का है। हुआ ये है कि आने वाले साल में चीन बलोचिस्तान में अपनी कई परियोजियों को अंतिम रूप देने जा रहा है। और ऐसे में बियल ने नहीं चाहता कि चीन अपने पर प लें कि उनका यानि बलुचिस्तान लेबरेशन आर्मी कमिशन लगातार जारी है। लें कि उनका यानि बलुचिस्तान लेबरेशन आर्मी ने चीनी इंजिनिरों पर भीशन हबला किया था। इस हमले में चार चीनी इंजिनिर, नौ पाकिस्तानी सैनिक और बियले के दो लड़ा के मारे गए थे। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक इस हमले में 27 लोग गायल भी हुए थे। इस सातं की हमले की जन्यदारी बलूच लेबरेशन आर्मी के आत्मगाती दस्ते मजीद ब्रिगट ने ली थी। खास बात ये है कि चीनी सेक्योटी का पूरा धारोमदार पाकिस्तान सरकार पर है। पिछले साल यानि साल 2022 पे बियले के आत्मगाती हमले में चीनी इंजीनिरों को दासू डैम प्रोजेक्ट साइट पर ले जा रही बस को उड़ा दिया था। इसके बाद बिछले ही साल कराची उनिरस्टी में चीन की महीला प्रोफेसरों की बयान पर बियले की महीला फ्रेदाईन ने हमला किया था। इसमें 6 लोग मारे गये थे, इन वैसे 5 चीनी थे, बेशावर और वेटा में चीनी अपसरों पर 4 हमले हुए। कुल 7 चीनी नागरिक मारे गये, 2020, 2018 और 2017 में भी चीनी नागरिकों पर हमले हो चुके हैं। एक आँखडे के मुताबिक, अलग-अलग हमलों में अब तक 23 चीनी नागरिक पाकिस्तान में मारे जा चुके हैं। A special unit in the Majid brigade has been formed, particularly to attack Chinese officials and installations in Balochistan. President Xi Jinping, you still have time to quit Balochistan, or you will witness a retaliation from Baloch's sons and daughters that you will never forget. जेनरल असलम बलोच, मिशन विल कंटिनुए स्पेशल सेक्योटी मोहया कराती है अखेले बलुचिस्थान में चीनी नादिकों की 70 मल्टी स्टोरीज बिल्डिंग है इसके अलावा 24 टेंपरोरी कैम भी है इन सभी में चीन के वो अपसर और वर्कर रहते हैं जो सीटेक से जोड़े प्रोजेक्ट्स पर काम कर रहे हैं बलुचिस्थान के लोग नहीं चाहते कि उनके प्राकरतिक संसोधन को विदेशी लोग दोहन करने और उनके अपने लोग भूखे नंगे रह जाएं यही कारण है कि बलुचिस्थान लिबरेशन आर्मी ने अब चीन को खुली धमकी देकर चीन और पाकिस्थान के खिलाफ एक नई जंग का एलान किया है चीन की दिक्कत इसलिए बढ़ गई है कि पाकिस्थान के सबसे खतरना कातन की संगट है तैरीके तालिबान पाकिस्थान यानि TTP ने BLA से हाथ मिला लिया है अब चीनियों पर खतरा कई गुना बढ़ गया है इधर बलुचिस्थान में पाकिस्थान के खिलाफ पगावत शुरू हो गई है बलुचिस्थान पाकिस्थान से पूपने के लिए बुरी तरह से मचल रहा है कुछ रिपोर्ट्स के मुदाविक पाकिस्थान के तमाम आतंकी संगटन चीनी नागरिकों और उनके कारोबार या कंपनियों को तबाह करने पर उतारू है इसकी वज़े ये है कि बीते 5 सालों में यहां चीन अरिकारियों और नागरिकों की ताकत और रसूप बहुत तेजी से बढ़ा है कई जगे पर तो वो बलुची लोगों से ज़ादा ताकतवर है यही वज़े है कि अब बलुचिस्तान लेबरेशन आर्मी ने ना सिर्फ चीनी नागरे को पर हमले थेस कर दिये हैं बलकि अब शीर जिन पिंग को सीधी दम की देनी भी शुरू करती है